दोस्तों, Vinesh Phogat भारत की कुश्ती पहलवान के लिए अब खबर आ रही है कि उन्होंने कुश्ती से संन्यास ले लिया है। हाल ही में ओलंपिक फाइनल पहुंची थी, पूरा देश उनके लिए खुशी मना रहा था, लेकिन 100 ग्राम वेट अधिक होने के कारण उन्हें फाइनल खेलने से रोक दिया गया, उन्हें डिसक्वालीफाई कर दिया गया। 100 ग्राम दोस्तों, जब आप 100 ग्राम सुनेंगे तो एक पल के लिए आपको लगेगा कि कितना आसान है ये 100 ग्राम वेट कम कर लेना। अगर उन्हें थोड़ी सी डाइट पे ध्यान दिया होता, जब उन्हें पता था कितना बड़ा फाइनल खेलना है, तो वो अपने वेट को थोड़ा कंट्रोल कर सकती थी। दोस्तों, ये कहना बहुत आसान है, लेकिन यकीन मानिए हमारा जो सपना है ना, उससे कहीं ज़्यादा बड़ा सपना उनका था देश के लिए मेडल जीतना और देश के लिए खेलना। आपको बता दें कि वेट कंट्रोल करने के लिए उन्होंने खाना पीना सब कुछ त्याग कर दिया था, लेकिन सेमीफाइनल के दिन दोस्तों एक ही दिन में उन्हें तीन मैच खेलना था और तीन मैच कोई लोकल मैच नहीं था, ओलंपिक का वर्ल्ड लेवल का मैच था, जिसमें उन्होंने वर्ल्ड चैंपियन को हराया था, जो कि पिछले कई सालों से एक भी इंटरनेशनल मैच नहीं हारी थी। दोस्तों, इसके लिए आपको ताकत भी चाहिए होता है। उनतीस साल की उम्र में एक महिला को 50 किलो से अंदर वेट को कंट्रोल करना यही बड़ी बात है। उसके साथ ही साथ आपको वर्ल्ड लेवल पे ओलंपिक कुश्ती खेलने के लिए वो ताकत भी चाहिए। सेमीफाइनल में उन्होंने एक ही दिन में तीन मैच खेला, तो वो इतनी प्यासी और ऑब्वियस सी बात है उन्हें एनर्जी चाहिए था, तो उनकी टीम मैनेजमेंट ने उन्हें थोड़ा सा ड्रिंक दिया और थोड़ा सा खाने पीने को दिया, जिससे उनका वेट फाइनल मैच से एक दिन पहले 2.7 केजी, लगभग ढाई केजी से भी ज़्यादा उनका वेट बढ़ गया था। एक ही रात में वेट को कम करने के लिए उन्होंने बाल कटवाए, नाखून कटवाए और कहा जा रहा है कि उन्होंने खून तक निकाले। कुश्ती से पहले उन्होंने स्विमिंग करी, स्नो बाथ लिया, स्किपिंग करी, बहुत जद्दोजहद मेहनत के बाद भी आखिरकार 100 ग्राम, केवल 100 ग्राम वेट उनका ज़्यादा रह गया, जिसकी वजह से उन्हें डिसक्वालीफाई कर दिया गया। उन्हें बताया जा रहा है कि अगर थोड़ा सा और समय रहता तो इसकी बेटी उससे भी कम कर देती। और जैसे पता चला कि अभी वो डिस्क्वालीफाई हो गई, वो इस तरीके से निराश होकर बैठ गई और आप यकीन माने उनकी हिम्मत नहीं थी कि वो चल सके, उन्हें हॉस्पिटलाइज कर दिया गया। केवल फाइनल खेलने के लिए इतनी मेहनत करी थी कि कैसे उस जज्बे से लड़ती कि जब वो फाइनल नहीं खेल पाए तो उन्हें हॉस्पिटलाइज कर दिया गया। दोस्तों, मेडल तो नहीं आ सका, लेकिन उनकी जो संघर्ष की कहानी है, उनकी जो जज्बा है खेलने का, उनकी जो हिम्मत है, उसके लिए सलाम इस देश की बेटी को। मेडल आना ना आना वो एक अलग बात है, लेकिन इस हद तक मेहनत करना देश की मेडल के लिए, यहाँ तक पहुँच पाना भी किसी बड़े अचीवमेंट से कम नहीं। तो पूरे देश को गर्व है आज Vinesh Phogat पे, इस अपने देश की बेटी पे, जिन्होंने यकीनन देश का नाम रोशन किया। हमारी तरफ से भी सलाम ऐसी बेटी को।